Hello friends, my name is Hemant and आज हम पढ़ेंगे Reasoning में सीरीज चैप्टर का second part letter series. Number series जो है मैं करा चुका हूं, तो हम देखेंगे कि letter series में हम कैसे इन क्वेश्चन को जल्दी से कर सकते हैं। तो letter series में आप देखेंगे दो टाइप होते हैं। एक टाइप ये आपका ये है जिसमें सिंगल सिंगल लेटर होते हैं, और दूसरा टाइप आपका ये है कि इसमें क्या होता है, ग्रुपिंग ऑफ लेटर होते हैं। जैसे ये तीन का ग्रुप है तो ऐसे ही आपका चार का ग्रुप भी हो सकता है, और टाइप टू जो है ये है। तो आज जो हम कवर करेंगे टाइप वन कवर करेंगे, देखेंगे कि इन क्वेश्चनों को कैसे सॉल्व करना है। इस चैप्टर, ये चैप्टर जो है हर इससे एक क्वेश्चन हर एग्जाम में आता है। जैसे कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम हो, रेलवे का, NTPC का, एसएससी का, या आप अभी जो दिल्ली पुलिस कांस्टेबल होने वाला है उसमें ये बहुत ही उपयोगी चैप्टर है। तो शुरू करते हैं। इसमें हम इसे कैसे करेंगे ताकि क्वेश्चन जो हैं हमारे जल्दी से हो सकें, क्योंकि आज आपको पता है कि हर एग्ज़ाम में टाइम की लिमिट होती है और हमें Reasoning सबसे जल्दी करनी पड़ती है। वैसे तो इसके क्वेश्चन इजी होते हैं, ठीक है, इसमें आपको ज़्यादा कोई टाइम नहीं लगता है, इजी होते हैं, सभी की समझ में आ जाएंगे। तो इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ होती है वो ये होती है कि आपको जो भी लेटर हैं इनकी नंबरिंग याद होनी चाहिए। तो इनकी नंबरिंग कैसे याद करनी है आपको, उसके लिए मैं कुछ ट्रिक बताऊंगा, फ़नी सी ट्रिक हैं, ठीक है। हर हर लेटर का नंबर कैसे याद करना है। तो एक जो ट्रिक है जिसमें आपको पांच लेटर याद हो जाएंगे, जैसे इजोटी, ठीक है, तो इसमें ई का होता है फाइव, जे का टेन, ओ का पंद्रह, टी का बीस, वाई का ट्वेंटी फाइव। तो ये आपको याद करना है और इसके आसपास के आपको जो लेटर हैं ऐसे ही याद हो जाएंगे। जैसे ई के बाद क्या आता है एफ, एफ का सिक्स हो जाएगा, और जे के बाद क्या आता है के, एल, ये आपको इनके आसपास याद हो जाएंगे। तो कुछ ऐसे वर्ड हैं जिनके बारे में मैं आपको बताऊंगा कि इनको कैसे याद करना है। जैसे ए बी सी डी, ये जो चार वर्ड हैं ये तो सभी को पता होता है क्योंकि स्टार्टिंग के हैं। इनकी नंबरिंग वन टू थ्री फोर होती है। और वाई जेड, ठीक है, जेड जो होता है सभी को पता है, वाई जेड भी आपको पता ही होगा क्योंकि लास्ट के होते हैं पच्चीस और छब्बीस। तो जैसे देखते हैं एफ़ को कैसे याद करना है, कुछ बताऊंगा मैं आपको। जैसे ये एफ़ है, अगर आप देखते हैं एफ़ को अगर आप ऐसे मिला देते हैं तो आपको ये नज़र आएगा उल्टा छः, ठीक है। थोड़ा सा आपको विजुलाइज करना पड़ेगा, समझना पड़ेगा कि हाँ ये छः है। इससे क्या होगा, आप अगर प्रैक्टिस करेंगे आपको ये नंबर याद हो जाएंगे जल्दी। बस मैं आपको बता रहा हूँ कि शुरुआत आपको कैसे करनी है। तो एफ़ जो है छः है, तो एफ़ को आप कह सकते हैं, अगर आप इसको सीधा करेंगे तो इसको छः लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हम सेकंड देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। तो नेक्स्ट में हम देखते हैं जी। तो जी को आपको कैसे करना है, ठीक है। आप जी बनाइए तो आपको दिख रहा होगा जी में क्या है सेवन, ये आपको लास्ट में जो है आपको सेवन बनते हुए नज़र आ रहा होगा, ठीक है। जो ये लास्ट है ये आपको सेवन दिख रहा होगा। तो आप जी का कैसे याद कर सकते हैं, सेवन। जब जी आप बनाते हैं तो यहाँ पे सेवन बनता है, ठीक है। तो नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट आपको कैसे याद करना है, उसके बाद एच है, ठीक है, एच लिखिए। एच को कैसे याद करना है, आप यहाँ पे बंद कर दीजिए, यहाँ भी, तो एच कितना है, आठ है। तो आप देख सकते हैं इसको, शुरुआत में आपको दिक्कत होगी, वैसे तो समझ में आ जाएगा, ये ऐसी ट्रिक है, ठीक है। ट्रिक क्या है, बस नॉर्मल सा याद करने के लिए मैंने बनाई हुई है कि आपको कैसे याद करना है, तो आप ये समझ जाएंगे। एच को आप कैसे याद कर सकते हैं, ऐसे याद कर सकते हैं। उसके बाद आई है, आई तो सिंपल है सबसे, ठीक है, तो आई ये है, आई को हम कैसे लिखते हैं, ऐसे लिखते हैं, तो आई का कितना होगा, नौ, ठीक है, आई को आप ऐसे याद कर सकते हैं। और दस जो है, दस तो आप दस का तो आपको पता ही है इजोटी से, ठीक है। उसके बाद के, के को आप कैसे याद कर सकते हैं, के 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 में क्या है, दो डंडे हैं, तो इससे इलेवन, ठीक है, के को आप ऐसे याद कर सकते हैं। और के एल, मैंने जो एल की वैल्यू याद की थी ऐसे याद की थी, के एल राहुल, ठीक है, आपको पता होगा के एल राहुल क्रिकेट खेलता है, ठीक है, बैट्समैन है, तो के के बाद इलेवन आता है, यानी कि इलेवन के बाद ट्वेल्व आता है, ठीक है। तो एल के और एल की आप ऐसे भी याद कर सकते हैं, या आप के को ऐसे भी याद कर सकते हैं कि इसमें दो हैं, तो अगर आप इसको सीधा कर देंगे तो ये इलेवन बन जाएगा। उसके बाद एम, एम आपको पता होगा क्योंकि एम जो होता है टोटल छब्बीस होते हैं, एम जो होता है उसका हाफ होता है छब्बीस का, यानी कि तेरह। एम और एन तो आपको याद हो जाएंगे, एम और एन जो होते हैं हाफ होते हैं, ठीक है, टोटल छब्बीस होते हैं, तो छब्बीस का आधा क्या होगा, एम, तेरह और चौदह, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट कैसे याद करना है। तो नेक्स्ट जो है आपका पंद्रह, ओ, ओ आपको याद हो जाएगा इजोटी से, ठीक है। उसके बाद पी, ठीक है, पी आपको कैसे याद करना है, पी भी सिंपल है, पी में क्या बन रहा है, पी का होता है सोलह, तो आपको छः इसमें नज़र आ रहा होगा, ये देखिए अगर इसको आप देखते हैं ये छः है, ठीक है। शुरुआत में आपको इनको समझना पड़ेगा, फिर ये आपको अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपको ये याद हो जाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट है आपका पी के बाद क्यू, क्यू एक है, क्यू आपको याद कर सकते हैं, क्यू तो कुछ कुछ आपको ऐसे याद करने पड़ेंगे, पी सोलह है, क्यू सत्रह है, पी क्यू। उसके बाद आर जो है, आर भी सिंपल है, आर को आप कैसे याद कर सकते हैं, ठीक है, आर अट्ठारह होता है, ठीक है, अट्ठारह कैसे है, ठीक है, इसको अगर आप बंद कर लेंगे तो ये आठ बन जाएगा, ठीक है, ये आपको थोड़ा सा याद करना पड़ेगा, अट्ठारह हो जाएगा। बस अगर आपको एक बार ये माइंड में आ गया, आपने एक बार कॉपी में आपको लिखना है कैसे आपको याद करना है, फिर आपको ये हमेशा के लिए याद हो जाएंगे, फिर आप इन्हें भूल नहीं सकते। आर ऐसे हो गया। उसके बाद क्या है नेक्स्ट, नेक्स्ट है एस, एस को कैसे याद करना है, एस होता है आपका एस आपका क्या होता है उन्नीस, तो उन्नीस कैसे याद करना है, नौ बनाना है आपको, ये नौ बन गया, ठीक है, यहाँ से वन लगा देना, ये उन्नीस हो गया, ठीक है। आप कैसे भी याद कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको एक थोड़ा सा आइडिया दे दे रहा हूँ कि अगर आपको याद नहीं होते तो आप ऐसे याद करिए इनको, ये इजी वे है याद करने का। और टी आपको पता है बीस है, यू जो है इक्कीस हो गया, ये आपको याद करना पड़ेगा। और भी का कैसे याद कर सकते हैं, भी में आपके क्या हैं, दो डंडे हैं, तो इसको बाईस लिख सकते हैं, टू we बाईस। उसके बाद डब्लू, डब्लू भी आपका इजी है, डब्लू कैसे लिख सकते हैं आप, ऐसे डब्लू लिखते हैं तो ये आपका क्या है, अगर आप इसको थोड़ा सा उल्टा कर लें तो ये तीन बन जाता है, तो डब्लू क्या होता है, तेईस होता है, ठीक है। डब्लू को आप ऐसे याद कर सकते हैं, ठीक है। और जो अगली ट्रिक है किसकी, एक्स की, एक्स तो सबसे सिंपल है, ठीक है। एक्स का क्या होता है, ट्वेंटी फोर होता है, तो इसमें आपको ट्वेंटी फोर होता है, ये ट्वेंटी के उसमें ये आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, आपको ये पता होना चाहिए इसके इकाई में क्या है, फोर। फोर कैसे आता है, तो इसमें आप देख सकते हैं चार लाइन आती है, एक दो तीन चार, तो इन चार लाइन को आप लिखेंगे तो चौबीस। तो आपने देखा होगा कि इनको आप कैसे याद कर सकते हैं, एक बार बस आपको कॉपी में लिखना है, उसके बाद ये आपको हमेशा के लिए याद हो जाएंगे। और कुछ कुछ आपको याद करना पड़ेगा, जैसे क्यू का सत्रह होता है, ठीक है, क्यू सत्रह। उसके बाद जैसे के एल आप याद कर सकते हैं, के एल राहुल इलेवन ट्वेल्व, ठीक है, ये चीज़ आप याद कर सकते हैं। और मेन जो है इजोटी, इजोटी आप याद करेंगे तो इनके आसपास के वर्ड आपको लेटर जो हैं आपको याद हो जाएंगे, नंबरिंग याद हो जाएगी। तो नेक्स्ट हम करते हैं क्वेश्चन करते हैं। तो इसमें जो मैंने क्वेश्चन कराए हैं वो अभी SSC CGL में जो आए हुए हैं प्रीवियस ईयर में वो क्वेश्चन कराए हैं। तो आप देखेंगे कि कैसे करते हैं। चलो स्टार्ट करते हैं। बस आपको ये नंबरिंग याद कर लेनी है। अगर आप आगे क्वेश्चन करना चाहते हैं तो एक बार जैसे मैंने बताया इनकी नंबरिंग आप याद कर लीजिए या कॉपी में लिख लीजिए तो आपको याद हो जाएंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। तो पहला क्वेश्चन दिया गया, जो इसमें क्वेश्चन आता है वो ऐसे आता है, select the letter that can replace the question mark in the following series. Hindi में आपको लिखा हुआ आएगा निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह की जगह आने वाले अक्षर समूह का चयन करें, ठीक है। इजी क्वेश्चन होते हैं, इसमें ज़्यादा आपको टाइम मिलेगा। तो आप देखेंगे पहला क्वेश्चन हम करते हैं। तो मैंने आपको क्या बताया कि आपको क्या देखना है, सी एक्स बी। तो आपको पहला लेटर देखना है, सी के बाद क्या आ रहा है, एच आ रहा है, एच के बाद एम आ रहा है, आर आ रहा है। तो आपने, मैंने आपको पता है इनकी नंबरिंग याद करने को बोला, ठीक है। होता क्या है इसमें जो आपको लॉजिक ढूंढना पड़ेगा सेम नंबर सीरीज की तरह है, लेकिन इसमें बस आपको इनकी नंबरिंग पता होनी चाहिए। तो सी की वैल्यू कितनी होती है नंबर में, थ्री होती है। थ्री के बाद क्या आया, एच आया। एच कितना होता है आपका नंबर में, अगर आपको याद होगा मैंने एच कैसे बताया था आपको, ऐसे यहाँ कर लेते हैं, यहाँ आठ हो जाता है, तो एच आठ हो गया। एम कितना होता है, ठीक छब्बीस का आधा तेरह, और आर अट्ठारह। तो आप देखेंगे जो पहला लेटर है उसमें गैप कितने का है, यहाँ कितना है, प्लस फाइव हो रहा है और प्लस फाइव हो रहा है, आठ पाँच तेरह, यहाँ आठ पाँच तेरह। तो अगला जो आएगा अट्ठारह प्लस फाइव कितना आएगा, तेईस, तेईस कितना होता है आपको पता होगा, मैंने बताया होगा, तीन देखना है डब्लू, ठीक है, तो तेईस यानी कि पहला जो लेटर है वो डब्लू है। यहाँ पर मैं अभी आपको बता रहा हूँ, अगर आप एग्जाम में करेंगे तो आपको ये लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप सीधे देखेंगे सी आठ तेरह है तो प्लस फाइव ऐड हो रहा है, तो आप सीधे डब्लू लिख सकते हैं, आपको लिखने की बिल्कुल नहीं ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पे मैं सिर्फ आपको समझाने के लिए कह रहा हूँ कि आपको कैसे करना है, नहीं तो आप आगे क्वेश्चन ओरली करेंगे। अब देखते हैं नेक्स्ट देखते हैं, एक्स, एक्स के बाद यू हुआ, यू के बाद आर हुआ, आर के बाद ओ हुआ। तो यहाँ पर जो है आप दो तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे क्या हो रहा है, माइनस हो रहा है कुछ ना कुछ, क्योंकि लेटर कम होते हुए जा रहे हैं। या तो आप इसे सीधे देख लें या आप यहाँ से देख लें, ओ से देख लें प्लस होते हुए, ठीक है। आपको जैसे ईजी लगता है आप वैसे कर सकते हैं। तो आप देखेंगे इसमें क्या हो रहा है, एक्स से यू आ रहा है, एक्स कितना होता है चौबीस, चौबीस से तीन कम हो रहा है, ठीक है, तीन कम हो रहा है, इक्कीस से अट्ठारह हो रहा है, यहाँ भी तीन कम हो रहा है। और नेक्स्ट में भी देखेंगे अट्ठारह से पंद्रह तीन। मैंने आपसे क्या कहा, अगर आप उल्टा भी देख सकते हैं, जैसे ओ पंद्रह है, पंद्रह प्लस तीन अट्ठारह, अट्ठारह प्लस तीन इक्कीस, इक्कीस प्लस तीन चौबीस। यहाँ से मैं देखने के लिए इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ऐड करना ज़्यादा ईजी होता है कंपेरिजन घटाने के, ठीक है। घटाते हुए थोड़ा सा टाइम लगता है लेकिन ऐड करना ज़्यादा ईजी होता है। तो आप देखिए ओ के बाद क्या आएगा, अगर आप आगे से देखते होते देखते हैं तो ओ के बाद माइनस तीन होगा और पंद्रह में से तीन जाएगा, क्या आएगा, बारह आएगा, ठीक है। बारह क्या होता है, एल होता है, ठीक है। तो आपका दूसरा लेटर क्या आ गया, एल आ गया। तो नेक्स्ट आप देखेंगे, नेक्स्ट क्या है, बी, बी आई, बी के बाद आई है दो, दो के बाद दो के दो होता है, आई नौ होता है, पी कितना होता है, सोलह होता है। तो आप देखेंगे कि यहाँ पर क्या हो रहा है, बी दो प्लस नौ होता है तो सात प्लस सेवन हो रहा है, प्लस सेवन सोलह, सोलह प्लस सात तेईस। तो आगे इसमें तेईस में आपका ऐड होगा सेवन यानी कि डब्लू में, तो तेईस प्लस सात कितना हो जाएगा, तीन छब्बीस हो जाएगा, चार डी हो जाएगा। तो यहाँ से आपका आंसर क्या आ जाएगा, डब्लू एल डी, जो कि थर्ड ऑप्शन होगा। एक तरीका यहाँ पे याद करने का ये भी है, मतलब करने का ये भी है, याद करने का तो मैंने आपको बता दिया है, इसको करने का तरीका ये भी है कि आपको जल्दी से करना है। जैसे आपने देखा कि आपने जो पहला लेटर निकाला वो आपने डब्लू निकाल लिया, तो अब आप देखेंगे दो ऑप्शन तो आप सीधे सीधे एलिमिनेट कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि आपका पहला क्या आ गया, डब्लू आ गया। उसके बाद आपको ये देखना है, पहला डब्लू आ गया, सेकंड देखें यहाँ भी एल है, यहाँ भी एल है, तो अब आपको यहाँ पे चेक करने की ज़रूरत नहीं है सेकंड, क्योंकि आपको पता है सेम आना है। उसके बाद आप सीधे यहाँ पर डायरेक्ट थर्ड वाला चेक कर सकते हैं, इससे आपका टाइम बचेगा और जल्दी होगा, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा क्वेश्चन को कैसे करना है। अब मैं सीधे आपको नेक्स्ट क्वेश्चन बताता हूँ और इसमें आप सीधे देखेंगे कि कितनी जल्दी होता है। आप देखेंगे बी कितना होता है, दो होता है, दो के बाद माइनस हो रहा है, प्लस माइनस हो रहा है, बैक जा रहा है, जेड आ रहा है, दो के बाद छब्बीस आ रहा है। या आपको मैंने दूसरा तरीका क्या बताया था, अगर आपको यहाँ से माइनस करने में दिक्कत है तो आप यहाँ से भी आ सकते हैं, ठीक है, ऐसे भी आ सकते हैं। तो आर आप अगर बैक आएंगे तो आप देखेंगे अट्ठारह के बाद बीस हो रहा है, प्लस दो, बीस के बाद we plus दो बाईस, बाईस के बाद प्लस दो आएगा तो क्या आएगा चौबीस, यानी कि पहला जो आना है एक्स आना है। और मैंने आपको बताया था अगर आप, अगर आपका ध्यान ऑप्शन में होगा तो आपको पहला निकालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप सीधे देख सकते हैं सारे ऑप्शन एक्स है तो एक्स तो आना ही है। तो आप नेक्स्ट देखेंगे, तो नेक्स्ट आप देखेंगे अब बढ़ते हुए कहाँ से हो रहा है, आर से बढ़ रहा है, आर से आपका यू आ रहा है, अट्ठारह से यू आ रहा है, यानी कि अट्ठारह प्लस तीन इक्कीस, तो इक्कीस प्लस तीन क्या आएगा चौबीस, यानी कि दूसरा क्या होगा एक्स आएगा। अब आप देखेंगे ऑप्शन में, ऑप्शन में देखिए आप ये है एक्स, ठीक है, सेकेंड एक्स है और कोई भी ऑप्शन ऐसा नहीं है जिसमें एक्स है, तो आपको अगला वाला सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है। इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ आपको ध्यान रखना है, ऑप्शन का भी ऑप्शन देखने हैं, इससे आपका टाइम बचेगा और जल्दी होगा। तो आप इसमें सीधे थर्ड मार्क कर सकते हैं। अगर आपको फिर भी देखना है कि क्या है, आप देखेंगे आठ, आठ में से चार कम हो रहा है, ठीक है, एट होता है, ये चार है तो इसमें चार कम हो रहा है तो डी आ रहा है, फिर चार कम होगा तो क्या आएगा जेड आएगा, ठीक है, ऐसे आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है J M P V Y, तो इसमें आप देखेंगे कैसे करेंगे। जे कितना होता है दस होता है, दस के बाद कितना आ रहा है, दस के बाद तेरह आ रहा है, ठीक है, प्लस तीन ऐड हो रहा है दोनों में, फिर ये सोलह है प्लस तीन, ठीक है, सोलह प्लस तीन प्लस तीन होगा, और पी में सोलह में तीन ऐड होगा उन्नीस, उन्नीस किसका होता है एस का होता है, तो इसका आंसर आपका एस हो जाएगा। सिंपल क्वेश्चन है। उसके बाद नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट आप, आप देखेंगे O B L C I D F E, तो आपको दिख रहा होगा इसमें क्या होता है। एक चीज़ और है, आपको अल्टरनेट सीरीज देखनी है, कहीं अल्टरनेट तो नहीं है। पहले आप देखेंगे पंद्रह है दो है, तो आपको कॉम्बिनेशन दिख नहीं रहा है, लंबा गैप दिख रहा है। तो आप क्या करेंगे, जैसे अल्टरनेट का मतलब क्या है, ओ के बाद एल, एल के बाद आई, आई के बाद एफ, तो ये इसके बाद आएगा। यहाँ देखें बी सी डी ई, ठीक है, इसके बाद जो क्या आएगा एफ आएगा। तो यहाँ पर हम देखेंगे ओ कितना है पंद्रह, पंद्रह में से तीन गया बारह, माइनस हो रहा है, ठीक है। या तो आप शुरू से देखें या आप लास्ट से देखें। अगर आपको माइनस में दिक्कत है आप लास्ट से देख सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं ई, ई के बाद डी हो रहा है, यानी कि ई के बाद डी क्या हो रहा है प्लस वन हो रहा है, ठीक है। डी के बाद, डी के बाद कितना हो रहा है, ई के बाद, सॉरी ई के बाद डी हो रहा है, माइनस हो रहा है, डी के बाद सी, अच्छा ये तो ये वाला है, तो एफ वाला देखते हैं। एफ के बाद क्या हो रहा है, आई आ रहा है, यानी कि प्लस तीन ऐड हो रहा है, प्लस तीन ऐड हो रहा है, और आई के बाद कितना आ रहा है बारह प्लस तीन, या एल के बाद प्लस तीन पंद्रह। या आप ऐसा कह सकते हैं कि ओ के बाद एल हुआ तो माइनस तीन, एल के बाद आई हुआ माइनस तीन, आई के बाद माइनस तीन एफ हुआ तो एफ के बाद माइनस तीन होगा तो क्या आएगा, सी आएगा, ठीक है। तो इसका ऑप्शन थर्ड है। तो मैंने आपको दो तरीके बताए, या तो आप आगे से ही चलिए, ठीक है, यहाँ पे आपको माइनस करना पड़ सकता है, या आप पीछे से भी सीरीज को सॉल्व कर सकते हैं कि ऐड कैसे हो रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है के। तो आप देखेंगे के के बाद क्या हो रहा है, अगर आप माइनस में जाएंगे तो के के बाद क्या हो रहा है, जेड हो रहा है, यानी कि माइनस वन हो रहा है, ठीक है, एक कम हो रहा है। के इले-, के इलेवन होता है, दस आ रहा है। उसके बाद नेक्स्ट आप देखेंगे दस के बाद कितना आ रहा है, आठ आ रहा है, यानी कि यहाँ पर माइनस वन हुआ तो यहाँ पर माइनस टू हो गया। उसके बाद एच आठ आया, आठ के बाद क्या आया, ई, ई कितना होता है फाइव, यानी कि माइनस तीन। तो आप देख रहे होंगे, आपको पता चल गया होगा क्या logic, minus one minus two minus three, तो अब क्या होगा माइनस फोर होगा, तो माइनस फोर होगा, फाइव में से फोर जाएगा तो पहला लेटर क्या आएगा, ए आएगा, ठीक है, ये आपको पता चल गया। अब नेक्स्ट देखते हैं क्यू, सत्रह के बाद क्या आया, टी आया, यानी कि ये सत्रह टी बीस, इजोटी से मैंने आपको बताया है कि टी बीस होगा, तो सत्रह प्लस थ्री बीस, बीस तीन बीस प्लस चार, यहाँ पे चार ऐड हुआ चौबीस आया, और चौबीस में कितना ऐड हुआ, पाँच ऐड हुआ, ठीक है, चौबीस पच्चीस छब्बीस, और सी कितना होता है तीन, पाँच ऐड हुआ, तो अब कितना होगा, छः ऐड होगा, ठीक है। तो छः होगा तो सी में आप छः ऐड करेंगे, सी कितना होता है तीन होता है, तो छः ऐड करेंगे तो नाइन आएगा, और नाइन क्या होता है, आई होता है, ठीक है। तो आपने देखा ए के बाद आई आ रहा है, तो आपको इसके बाद ये वाला चेक करने की ज़रूरत नहीं है, आप सीधे इस पर टिक कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि एक ही ऑप्शन है। उसके बाद नेक्स्ट करते हैं। अगर आपको फिर भी शौक है, आपको देखना है कि नहीं भाई मुझे आंसर निकालना है, आपके पास बहुत टाइम है, तो आप कर सकते हैं, नहीं तो आप ऐसे करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है डी ए सी, ठीक है, आप देखेंगे डी कितना होता है, डी चार, चार के बाद सात, सात के बाद दस, दस के बाद तेरह। तो आप देख रहे होंगे प्लस तीन प्लस तीन ऐड हो रहा है, प्लस तीन प्लस तीन प्लस तीन ऐड हो रहा है, तो दस तेरह के बाद क्या आएगा आपका, प्लस तीन सोलह, और सोलह कितना होता है पी। तो आपके दो ऑप्शन एलिमिनेट हो गए, तो आपके पास बचा आप क्या, पी के डब्ल्यू और पी जे वी। अब आपको क्या निकालना है, सेकेंड, सेकेंड वाला करना है, क्योंकि थर्ड तो फिर आपको सॉल्व नहीं है, क्योंकि आपका सेकेंड यहाँ अलग है और यहाँ भी अलग है। तो नेक्स्ट आप सॉल्व करेंगे तो आप देखेंगे डी डी ए है, ए के बाद डब्लू हो रहा है, डब्लू के बाद एस हो रहा है, यानी कि माइनस हो रहा है। और एक तरीका मैंने आपको क्या बताया था कि आप यहाँ से भी बैक आ सकते हैं कि यहाँ से प्लस होता है और ये इजी रहता है, ठीक है। जैसे पंद्रह, पंद्रह के बाद उन्नीस हुआ, यानी कि पंद्रह पे चार जुड़ा उन्नीस, उन्नीस के बाद तेईस प्लस फोर, प्लस फोर यहाँ हुआ तो कितना आया, ए आया, ठीक है। उसके अब तो यहाँ से पंद्रह, पंद्रह में भी आपका क्या होगा, यहाँ पे माइनस फोर होगा, माइनस फोर हो रहा है तो पंद्रह माइनस फोर करेंगे तो कितना आएगा, के। ओ पंद्रह होता है, पंद्रह में से चार जाएगा इलेवन आएगा, और इलेवन किसका होता है, के का। तो आपका सेकंड लेटर क्या आ गया, के। आगे आपको सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है, मैंने आपको पहले बताया, आपको ऑप्शन ज़रूर ध्यान देने हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, पी के डब्ल्यू। नेक्स्ट करते हैं।
नेक्स्ट आपको दिया गया है, ठीक है, आप यहाँ देखेंगे ए के बाद सी आया, ठीक है, तो यहाँ पे कितना ऐड हुआ, प्लस दो, तो सी के बाद क्या आना चाहिए, प्लस दो ऐड होगा तो ई आना चाहिए, ठीक है, तो ई किसका होता है, पाँच होता है, ठीक है, सी तीन, तीन दो पाँच, तो आपको पहला क्या दिखा, ई देखा, तो ये सबसे ईजी है क्योंकि आपने ऑप्शन में अगर ध्यान दिया है तो एक ही ऑप्शन जो ऐसा है जिसमें ई, ई से शुरू हो, तो आप इसमें सीधे बिना अपना टाइम वेस्ट किए हुए ई पे क्लिक कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आप देखेंगे आपको दिया गया है W Q H E C, तो आप देखेंगे ये कितना है। मैंने आपसे कहा है अगर आपको माइनस में दिक्कत होती है तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से भी शुरू कर सकते हैं। ये तीन है, ये पाँच है और ये आपका आठ है, ठीक है, ये आपका आठ है, तीन पाँच आठ, तो आप क्या आएगा, आप देखेंगे यहाँ पे प्लस दो हुआ और यहाँ पे प्लस तीन हुआ, प्लस दो प्लस तीन, तो अब नेक्स्ट कितना आना चाहिए, प्लस चार आना चाहिए, और आठ में चार ऐड करेंगे कितना आएगा, बारह आएगा, ठीक है। बारह किसका होता है, एल का होता है, के एल राहुल मैंने याद करवाया था आपको। यहाँ पे एल आएगा, यहाँ पे प्लस फोर हुआ तो प्लस फोर के बाद कितना होगा, प्लस फाइव होगा, सत्रह क्यू, फिर सत्रह छः तेईस, या आप ऐसे कह सकते हैं अगर आपको, आपको आगे से ही सॉल्व करना है, आप ऐसा कह सकते हैं तेईस से क्यू हुआ तो कितना हुआ, तेईस से क्यू आने में तेईस, तेईस, ये डब्लू जो होता है तेईस से क्यू माइनस सिक्स हुआ, फिर माइनस फाइव होगा, ठीक है, यहाँ पे माइनस सिक्स हुआ, माइनस फाइव होगा, तो माइनस फाइव होगा तो कितना, क्यू से सत्रह होता है, सत्रह से माइनस फाइव करेंगे तो कितना आएगा, एल, एल बारह का होता है, ठीक है। या आप आगे से सॉल्व करिए या पीछे से, बात एक ही है, बस आपको देखना है कैसे करना है, आप किस पे ज़्यादा आपको ईजी लगता है। नेक्स्ट करते हैं ए ई जेड, ठीक है, तो आप देखेंगे ये ए वन, ये फाइव, ये टेन, ठीक है, तो आपने देखा यहाँ पे कितने का गैप है, चार का गैप है, फिर पाँच का गैप है, तो आप चार प्लस एक पाँच हो रहा है, तो अगला किसका आएगा, छः का, तो दस में छः जोड़ेंगे सोलह, सोलह किसका होता है, पी का। इजी से क्वेश्चन है। नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट है D A G F C I, तो आप देखिए डी से एफ हुआ, चार छः प्लस दो हुआ तो प्लस दो हुआ। नेक्स्ट अगर आप प्लस दो करेंगे तो आठ आएगा, आठ किसका होता है, एच का होता है, एच में प्लस दो करेंगे तो दस आएगा, जे, तो पहला क्या आ गया, एच आ गया, तो आप ये दो ऑप्शन एलिमिनेट कर सकते हैं सीधे। उसके बाद एच आया, आप नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट में ए के बाद क्या आ रहा है, सी आ रहा है, यहाँ भी प्लस दो हो रहा है, तो सी के पास प्लस दो आएगा तो क्या आएगा, ई, पाँच, पाँच आएगा तो ई का होता है, ई आएगा, और प्लस दो सात। तो आपने देखा कि एच ई आ गया। इसके बाद आपको ये सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है लास्ट वाला, तो यहीं पर आप इसको थर्ड में टिक कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
नेक्स्ट है A Y D F T I K O N P J S, ठीक है। तो इसमें देखिए ए के बाद क्या आ रहा है, एफ आ रहा है, ठीक है। एक छः होता है यानी कि प्लस फाइव हो रहा है। उसके बाद छः के बाद क्या आता है, इलेवन, ठीक है, के इलेवन है तो यहाँ पर भी प्लस फाइव हो रहा है। फिर प्लस फाइव पी आ गया सोलह, तो अब फिर प्लस फाइव होगा तो क्या आएगा, यू आएगा, ठीक है, यू आएगा। उसके बाद नेक्स्ट सॉल्व करते हैं, यू के बाद क्या है, वाई टी ओ जे। तो मैंने देखा कि यहाँ पे माइनस हो रहा है, वाई से वाई कितना होता है पच्चीस, पच्चीस माइनस पाँच बीस होता है टी, फिर पाँच माइनस किया पंद्रह, फिर पाँच माइनस किया जे, तो अब क्या आएगा, पाँच माइनस करके ई आएगा, ठीक है। मैं यहाँ से देख सकते हैं या आप ऐसे उल्टा भी देख सकते हैं, जे में दस पाँच जोड़ा दस पाँच पंद्रह, पंद्रह पाँच बीस, बीस पाँच पच्चीस, ठीक है। ये मैं इन लेटर की नंबरिंग की बात कर रहा हूँ। उसके बाद आप नेक्स्ट देखेंगे, ठीक है, यू ई में दो ऑप्शन है, यानी कि आपके ये ऑप्शन तो कैंसिल हो गए। फिर उसके बाद डी के बाद आई हुआ, ठीक है, फिर एन हुआ, फिर एस हुआ। तो यहाँ पर देखेंगे डी कितना डी कितना होता है चार, फिर नौ हुआ, फिर नौ के बाद एन चौदह, तो आप देख लेंगे प्लस फाइव ऐड हो रहा है, प्लस फाइव, ठीक है। तो चौदह के बाद आपका एस आया उन्नीस, तो उन्नीस में पाँच ऐड होगा तो कितना आएगा चौबीस, और चौबीस किसका होता है, चौबीस मैंने आपको बताया था एक्स का होता है। कैसे याद करना है, चार लाइनें हैं तो यहाँ पे आप एक्स लिख सकते हैं, ठीक है। इसका ऑप्शन हो जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट दिया गया है एस ए टी, तो एस कितना होता है उन्नीस, उन्नीस से बाईस, ठीक है, वी बाईस, मुझे ये याद है इसलिए मैं सीधे कह सक रहा हूँ, आपको भी याद हो जाएंगे, आप प्रैक्टिस करेंगे। तो उन्नीस से कितना हुआ बाईस हुआ, तो प्लस तीन, प्लस तीन, फिर पच्चीस हुआ, प्लस तीन ऐड हो रहा है, तो यानी कि वाई में प्लस तीन होगा पच्चीस में, तो कितना आएगा छब्बीस, यानी कि बी। तो आपके दो ऑप्शन कैंसिल हो गए। उसके बाद आपको ये देखना है सेकंड निकालना है, लास्ट नहीं निकालना है, क्योंकि मैंने आपको बताया है ऑप्शन आपको हमेशा दिमाग में रखने हैं। उसके बाद ए के बाद ई हुआ, प्लस फोर ऐड हुआ, ई के बाद आई कितना हुआ पाँच, आई नौ होता है, प्लस फोर, तो फिर प्लस फोर ऐड होगा तो क्या आएगा आपका, यहाँ पे प्लस फोर ऐड, अगर आप प्लस फोर करते हैं ई के बाद, ई के बाद आई आया, आई के बाद प्लस फोर ऐड करते हैं तो आपका थर्टीन आना चाहिए था, एम आना चाहिए था, लेकिन आप देखो एम है नहीं ऑप्शन में, तो यहाँ पे प्लस फोर ऐड नहीं हो रहा है। तो आप देखेंगे कि अब क्या ऐड हो रहा है। अगर आप देखते हैं आई के बाद, अगर आप ऑप्शन देखते हैं, अगर आई के बाद ओ ऐड होता है तो पंद्रह, यानी कि पंद्रह आएगा यहाँ पे ओ, यानी कि प्लस सिक्स ऐड हो रहा है। तो और प्लस सिक्स के बाद क्या है, फिर प्लस सिक्स ऐड हो रहा है, यू इक्कीस आ गया, यानी कि आप कह सकते हैं जो दूसरा लेटर है यहाँ से यहाँ जाने में प्लस फोर, यहाँ से प्लस फोर, और उसके बाद यहाँ से जाने में कितना होगा प्लस सिक्स और फिर प्लस सिक्स, यानी कि दूसरा ऑप्शन क्या आएगा, ओ आएगा। उसके बाद आपको चेक करने की ज़रूरत नहीं है, तो आप यहीं पे इसे टिक कर सकते हैं फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट आपको दिया गया ए से सी, ए से सी दिया गया यानी कि प्लस दो, फिर यहाँ पे प्लस दो ऐड होता है तो ई आता है, ई में प्लस दो ऐड होता है तो सेवन आता है जी। तो यहाँ पर क्या ऐड हो रहा है, प्लस दो ऐड हो रहा है, तो यहाँ पर प्लस दो ऐड करेंगे तो सी में प्लस दो ऐड करेंगे तो कितना आएगा, पाँच, और वो ई का होता है, ठीक है। दो ऑप्शन आपके कैंसिल हो गए, ठीक है। तो आप यहाँ पे दो ऑप्शन कैंसिल कर सकते हैं, ये और ये। उसके बाद आप देखेंगे नेक्स्ट आर, आर के बाद क्या हो रहा है, कम हो रहा है, ठीक है, माइनस दो हो रहा है, सोलह, तो यहाँ पे फिर माइनस दो होगा तो कितना आएगा, सोलह माइनस दो चौदह, चौदह किसका होता है आपका, एन का होता है। तो ये आपका थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। या आप यहाँ पे, मैंने आपको कहा अगर आपको माइनस करने में दिक्कत है तो आप यहाँ से देख लीजिए, आठ प्लस दो दस, दस प्लस दो बारह, बारह प्लस दो कितना हो जाएगा आपका, चौदह, जो एन हो जाएगा, ठीक है। आप आगे से या पीछे से आप दोनों तरीके से देख सकते हैं सीरीज को, जहाँ से आपको ईजी लगे आप वहाँ से सॉल्व करिए। नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट है टी, बीस के बाद है आपका तेईस, ठीक है, बीस के बाद तेईस, मुझे इनकी नंबरिंग याद है, आपको भी याद हो जाएगी। तेईस प्लस तीन ऐड हो रहा है, तेईस प्लस तीन ऐड हो रहा है, और तेईस के बाद क्या है, छब्बीस प्लस तीन, छब्बीस के बाद तीन सी, और सी में प्लस तीन ऐड होगा, सी थ्री होता है तो सिक्स, यानी कि एफ आएगा, ठीक है। लास्ट ऑप्शन कैंसिल, एफ आ गया। उसके बाद देखिए यू, यू के बाद क्या हो रहा है, अट्ठारह, आर हो रहा है, यानी कि माइनस तीन हो रहा है। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, या तो आप यहाँ से देखें माइनस करते हुए, या आप यहाँ से देखें प्लस करते हुए। ये बारह है, बारह तीन पंद्रह, पंद्रह तीन अट्ठारह, अट्ठारह और तीन इक्कीस, यानी कि यहाँ पे तीन माइनस हो रहा है, ठीक है। आप कहते हैं, या आप ये कह सकते हैं इक्कीस माइनस तीन अट्ठारह, अट्ठारह माइनस तीन पंद्रह, पंद्रह माइनस तीन बारह, और बारह माइनस तीन कितना हो जाएगा, नौ, नौ क्या होता है, आई होता है, ठीक है, ये भी कैंसिल। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है, एल, एल के बाद क्या, एल के बाद पी आ रहा है, ठीक है, थर्ड, यानी कि बारह प्लस चार सोलह, सोलह चार बीस, बीस चार चौबीस, चौबीस और चार क्या आएगा आपका, बी आएगा, ठीक है। तो आपको फोर्थ चेक करने की ज़रूरत है नहीं, क्यों, क्योंकि यहाँ पर आपका देखा थर्ड में दोनों अलग अलग हैं, तो आपका ये सीधे आंसर हो जाएगा थर्ड वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट आपको दिया गया, अब अब यहाँ पे आपको एक चीज़ याद करनी है, आप देखेंगे कि आपको एक दिया है फिर बीस दिया है, तो यहाँ पर आपको मैंने बताया था जब आपको ऐसा लगे कि कहीं से नंबरिंग गैपिंग का अंदाज़ा नहीं आ रहा है तो आप देख सकते हैं कि अल्टरनेटिव सीरीज भी हो सकती है। अगर आप देखेंगे अल्टरनेट सीरीज तो ये ए ई, ई के बाद आई, आई के बाद ओ, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे ए के बाद ई, तो इसमें आप pattern ढूंढेंगे, लॉजिक ढूंढेंगे, तो ए के बाद ई क्या हो रहा है, प्लस फोर हो रहा है, फिर ई के बाद आई हुआ, फिर प्लस फोर हो रहा है, फिर आई के बाद ओ हुआ, यहाँ पे प्लस फोर नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे आप कैसे, यहाँ पे आप कैसे आइडिया लगाएंगे कि क्या हो रहा है, ठीक है। आपको या आप अगर गौर से देखेंगे तो आपको ये नज़र आ रहा होगा ए ई आई ओ, फिर क्या आएगा यू, ये आपको नज़र आ रहा होगा। ये क्या है आपके वावल स्वर, ठीक है। तो आपका नेक्स्ट क्या आएगा, यू आएगा, ठीक है। आपको ये भी याद करना है कि हाँ ये भी आपको ध्यान में रहना चाहिए। अगर आपको और pattern ध्यान में नहीं आ रहे हैं तो आपको ये भी देखना है। तो नेक्स्ट यहाँ पे क्या आएगा, यू, जो कि फर्स्ट ऑप्शन होगा। आपको ये वाली सीरीज चेक करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। टी यू वी चेक करने की ज़रूरत नहीं है, नहीं तो आप कर भी सकते हैं। टी के बाद आपका 21 आ रहा है, 21 22 22 23 24 एक्स, ठीक है, सिंपल सी है। नेक्स्ट करते हैं। तो नेक्स्ट आपको दिया गया ए ई आई, ठीक है। तो अब यहाँ पर आप देखें, आपने ए ई आई देखा तो अभी ओ नहीं करना है। यहाँ पे देखो ऑप्शन देखो ओ भी दिया है, क्योंकि अगर किसी को यही याद होता है तो वो सीधे ओ पे टिक कर लेता है। आपको पूरा देखना है कि हाँ यहाँ पे क्या है। तो आप देखेंगे कि यहाँ पे प्लस फोर ऐड हुआ, फिर आई में ई में प्लस फोर ऐड हुआ नाइन, नाइन में प्लस फोर ऐड होगा तो कितना आएगा तेरह, और तेरह किसका होता है, एम का। फिर तेरह में ऐड करेंगे प्लस फोर सत्रह, और सत्रह क्यू का। देखा अभी यहाँ पे क्या यूज हो गया, प्लस फोर ऐड हो रहा है। और इससे पिछले वाले क्वेश्चन में क्या यूज हो गया था, स्वर वाला, ठीक है। तो आदमी गलती यहीं पे करता है कि या तो यहाँ पे ओ लिख देता है सीधे, क्योंकि उसे जल्दी में करता है तो ओ कर देगा, क्योंकि वो ई ए ई आई ओ सोचेगा अगर उसे ये ध्यान में होगा, नहीं तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट आपको दिया गया, नेक्स्ट आपको दिया यहाँ पे देखेंगे कि प्लस दो दो ऐड हुआ, फिर प्लस दो ऐड हो रहा है, तीन दो पाँच, तो अब फिर प्लस दो ऐड होगा तो पाँच दो सात, यानी कि पहला आपका जी आ गया, ठीक है। अगर आप ऑप्शन देखते तो पहला आप चेक नहीं करते क्योंकि सारे ऑप्शन में पहला जी है। दूसरा चेक करते हैं तो डी के बाद क्या आया, जी आया, यानी कि प्लस तीन ऐड हुआ, ठीक है, चार तीन सात, सात तीन दस, जे आ गया, और दस तीन तेरह, यानी कि दूसरा क्या आएगा तेरह, तेरह किसका होता है, एम का होता है। तो आपके ये कैंसिल, ये कैंसिल, तो एम वाला है। उसके बाद नेक्स्ट चेक करेंगे तो जी, जी कितना है, सात है, ठीक है। सात के बाद इलेवन, सात चार ग्यारह, ग्यारह चार पंद्रह, पंद्रह और चार उन्नीस होगा, और उन्नीस किसका होता है, एस का होता है। तो आपका ये कौन सा आंसर होगा, थर्ड आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है क्यू के बाद एन, एन के बाद के, के के बाद एच हुआ है, ठीक है। तो या तो आप देख लीजिए शुरू से, तो मैंने यहाँ पे दो तरीके बताए। अगर आप यहाँ से देखते तो आप देखेंगे सत्रह माइनस तीन चौदह, एन, एन चौदह माइनस तीन इलेवन, ठीक है, फिर माइनस तीन करेंगे इलेवन में से आठ, फिर तीन करेंगे माइनस तो आपका क्या आएगा, ई आएगा, ठीक है। ये तो आपको पता चल गया ई आएगा, तो ये ऑप्शन कैंसिल हो गया आपका, ठीक है। ये भी कैंसिल हो जाएगा क्योंकि जो कैपिटल आ रहा है वो सिर्फ मिडिल वाला आ रहा है, ठीक है, ई आ गया। या आप यहाँ से भी देख सकते थे आठ प्लस तीन ग्यारह, ग्यारह प्लस तीन चौदह, चौदह प्लस तीन सत्रह, ठीक है। शुरू से देखें लास्ट से देखें, वो आपको डिपेंड करना है, ठीक है, आप किस पे सफिशियंट है। फिर देखेंगे डी, चार से आठ हो रहा है, आठ चार बारह, बारह चार सोलह, सोलह चार बीस, यानी कि बीस क्या होगा, टी, और बीस का टी कैपिटल आ गया, तो आपको सिर्फ यही देखना था, कैपिटल भी चाहिए। और आप देखेंगे ई ई ये ऑप्शन बचे थे इसमें ऐसा, और लास्ट वाला आपको चेक नहीं करना है, क्यों? क्योंकि आपके दो तक आ गए, ठीक है, समझ में आ गया। इससे आप जल्दी से क्वेश्चन कर सकते हैं। नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट देखेंगे आप के Q V C E F, तो आप यहाँ पे आपको देखना है कि यहाँ पे क्या सीरीज फॉलो हो रही है। तो यहाँ पे अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा के से इलेवन से सत्रह हुआ, ठीक है, सत्रह हुआ, फिर आपका सत्रह से कितना हुआ, बाईस हुआ, ठीक है, बाईस, यानी कि आप देखेंगे यहाँ पे कितना हुआ, प्लस छः ऐड हुआ, ठीक है, फिर प्लस फाइव ऐड हुआ, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखेंगे छः एक कम हो रहा है, तो यहाँ पर क्या होगा, माइनस चार, यहीं यहाँ पर क्या होगा, माइनस चार होगा, ठीक है, प्लस छः, ठीक, सॉरी हाँ माइन प्लस चार होगा यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पर आपने प्लस छः ऐड किया और यहाँ पे आपका कितना हुआ, यहाँ पे प्लस फाइव, तो यहाँ पे प्लस चार होगा, और बाईस में चार होता है छब्बीस, छब्बीस किसका होता है, जेड का होता है। फिर उसके बाद प्लस तीन होगा, फिर सी आएगा, फिर प्लस दो होगा, ई आएगा, फिर वन होगा, एफ आएगा। या आप यहाँ लास्ट से देखें, दो तरीके हैं, यहाँ से एफ से ई प्लस वन हो रहा है, ई से सी प्लस दो हो रहा है, ठीक है, तो प्लस तीन होगा, तो यहाँ से भी आप कर सकते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट में देखेंगे आप डी वाई के एम, इसके पिछले वाले क्वेश्चन में हम देखेंगे यहाँ से एफ से माइनस हो रहा है, ठीक है, यहाँ से माइनस हो रहा है, माइनस हो रहा है, यहाँ से प्लस हो रहा है, तो आप कहीं से भी शुरू कर सकते हैं जहाँ से आपको इजी पड़े। नेक्स्ट में देखेंगे डी, डी से क्या है, चार, चार से सात गया, सात से दस, दस से तेरह, यानी कि प्लस तीन ऐड होते हुए दिख रहा होगा, चार तीन सात तीन दस तीन तेरह, तो यहाँ पर नेक्स्ट क्या आएगा, सोलह, यानी कि पी आएगा, तो आपका ये ऑप्शन कैंसिल। उसके बाद नेक्स्ट आप देखेंगे वाई, वाई से क्या हुआ, वाई से जेड हुआ, प्लस माइनस वन हुआ, और फिर माइनस वन हुआ ए, फिर माइनस वन हुआ, सॉरी वाई से प्लस वन हुआ जेड, जेड से प्लस वन हुआ ए, ए से प्लस वन बी, बी से प्लस वन सी, दूसरा सी आएगा। फिर नेक्स्ट देखेंगे के, के से आपका आई हुआ, माइनस टू हो रहा है, यहाँ पे माइनस टू हो रहा है, और यहाँ पे आई से सेवन माइनस टू हो रहा है, फिर जी से माइनस टू फाइव सेवन होता है, माइनस फाइव हुआ, तो यहाँ पे फिर माइनस होगा, तो कितना आएगा, ई से माइनस टू ई फाइव होता है तो माइनस टू सी, तो आपने देखा पी सी सी आ गया। तो आपको नेक्स्ट आपको चेक करने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि आप यहीं पर देख सकते हैं कि दो ऑप्शन, एक ही ऑप्शन है जिस पे पी सी सी आ रहा है, तो आपको ऑप्शन ज़रूर देखने हैं। अगर आपको फिर भी चेक करना है तो आप चेक कर लीजिए, सिंपल है, एम एन, एम के बाद एन प्लस वन हो रहा है, एन ओ पी क्यू आएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट करते हैं।
तो नेक्स्ट आपको दिया गया है, नेक्स्ट नेक्स्ट आपको देखना है ई बी डी, तो ई से क्या हो रहा है, एच हो रहा है, यानी कि ये पाँच है, पाँच तीन आठ, आठ तीन ग्यारह, ग्यारह तीन चौदह, चौदह तीन कितना होगा, प्लस तीन है हो रहा है, चौदह तीन सत्रह, यानी कि क्यू आएगा, स्मॉल में आएगा, ठीक है। ये कैंसिल, ये कैंसिल, दो ऑप्शन है। उसके बाद बी, बी के बाद क्या हुआ, माइनस चार हुआ, ठीक है, माइनस चार हुआ क्योंकि बी दो होता है और ये चौबीस होता है, ठीक है, पीछे को जा रहा है, तो और चौबीस से माइनस चार होगा बीस आएगा टी, टी से माइनस चार हुआ पी, पी से माइनस चार होगा क्या आएगा, बारह आएगा। तो आपको अगला चेक करने की ज़रूरत है नहीं, ऑप्शन देखेंगे सीधे इस पर टिक कर लेंगे, पहला आंसर होगा, ठीक है। यहाँ पे आप अगर पीछे से देखें सोलह चार बीस, यहाँ से भी देख सकते हैं सोलह चार बीस, बीस चार चौबीस, चौबीस और चार दो, ठीक है, छब्बीस। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट आपको दिया गया सी बी बी, ठीक है। यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे आपको कोई लॉजिक समझ में नहीं आ रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या, यहाँ पे मैंने आपको जब आपको ये समझ में नहीं आया तो आपको ये भी ध्यान देना है, अल्टरनेटिव सीरीज भी चल सकती है, जैसे सी से बी, ठीक है, सी बी जेड डब्ल्यू एक सीरीज ये है, ठीक है, एक सीरीज ये है, तो आपको ये वाली सीरीज नहीं देखनी है क्योंकि यहाँ पे आपको नीचे आपको यहाँ चाहिए तो आपको ये सीरीज देखनी है, ठीक है, ये सीरीज देखो। तो यहाँ पे क्या हुआ, बी से सी गए तो प्लस वन ऐड हुआ, फिर सी से ई गए प्लस टू ऐड हुआ, ठीक है, ई से एच गए कितना, पाँच तीन प्लस तीन, तो आपको आइडिया लग गया होगा। तो अब एच से प्लस चार जाएंगे तो कितना होगा, एच में एच आठ होता है, आठ चार बारह, बारह किसका होता है, एल का, ठीक है। यहाँ से आप कर सकते हैं। अगर ये आप ऊपर वाले में देखेंगे सी से बी माइनस वन, फिर बी से जेड, फिर माइनस टू, तो इसमें माइनस हो रहा है एक, एक सीरीज में और एक में क्या हो रहा है, प्लस हो रहा है, ठीक है, यहाँ से भी कर सकते हैं। नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट आपको दिया गया है, ठीक है, P E R S O N A, A N P E R S O A N O S P E R. तो नेक्स्ट क्या आएगा, तो यहाँ पे आपको देखना है, यहाँ पे अगर आप देखते हैं पी से ए जा रहा है फिर ए जा रहा है, तो यहाँ पे नंबरिंग का कोई असर नहीं पड़ रहा है, ठीक है। तो आपको और भी ऑप्शन देखने हैं। अगर आप देखेंगे कि पहले में क्या हुआ, P E R S O N A, ठीक है, P E R S O तो ऐसा ही है, देखो यहाँ से पी ई आर और ये P E R S O ऐसा ही है। जो लास्ट के वर्ड हैं ये उठ के आपका कहाँ आ गया, शुरू में आ गया, ए में आ गया और एन भी शुरू में आ गया, ठीक है। ये वर्ड देखेंगे यहाँ आ गया। और उसके बाद नेक्स्ट में देखेंगे क्या हुआ, नेक्स्ट में आप देखेंगे उसके बाद आपका क्या आता है, P E R S O, फिर उसके बाद आप देखेंगे A N P E R, ठीक है, ए एन, ए एन तो ऐसा ही है, ए एन ऐसा ही है, और उसके बाद जो है पी ई आर भी ऐसा ही है। जो लास्ट के दो वर्ड हैं ये उठ के कहाँ पे आए, ये आए यहाँ पे, ठीक है, ओ एस पे, यानी कि ये आपका यहाँ आ गया।
ठीक है। अब पहले वाले में शुरू में आए थे लास्ट के, फिर दूसरे वाले दूस, पह, दूसरे में जो आए थे ये लास्ट वाले शुरू में आए थे। इसके बाद आपने देखा ये ओ एस यहाँ इस पोजीशन पर आ गए। अब क्या होगा, ये जो लास्ट के जो ई आर है ये किस पोजीशन में जाएंगे, ये पोजीशन में जाएंगे यहाँ पर की, ठीक है। दो दो पोजीशन इनकी खिसक रही है, तो यानी कि क्या आएगा आपका ए एन ओ एस तो सेम आएगा, उसके बाद जो ये आर है आर यहाँ खिसक जाएगा और ई जो आएगा ई अपनी पोजीशन में ही रहेगा, तो आर ई पी आएगा। तो समझ में आ गया आपको कौन सा ऑप्शन है, A N O S R E P, ये ऑप्शन है। यहाँ आपने देखा कि यहाँ पे क्या चेंज हो रहा है, आप एक बार और बताता हूँ मैं आपको, ठीक है। आपने यहाँ पे देखा होगा क्या चेंज हो रहा है, आपने यहाँ पे देखा होगा जो ये एन ए है ये उठ के यहाँ गया और ये एन जो हुआ ए उठ के यहाँ गया शुरू में और ये एन जो हुआ ये उसके बाद आ गया, ठीक है। यहाँ पे देखिए ए एन, उसके बाद अगले वाले में जो थे ये ओ, ओ उठ के कहाँ पे आया, इसकी पोजीशन यहाँ पे आ गई, यहाँ पे आया और एस यहाँ पे आया, अगले दो में आ गया। उसके बाद अगले वाले में आप देखेंगे कि यहाँ पे आ रहा है, ठीक है, ओ एस यहाँ पे आया है इसी में, ठीक है। इसके बाद क्या आएगा, यहाँ पे लास्ट के दो वर्ड यहाँ पे उठ के आएंगे। तो समझ में आ गया होगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, ये भी एक नया टाइप था, ठीक है। तो नेक्स्ट में क्या है, एक है, एक के बाद आपका क्या आ रहा है, डी चार, ठीक है, डी चार प्लस तीन हो रहा है, प्लस तीन हो रहा है, ठीक है। फिर उसके बाद क्या आएगा, आप देखेंगे प्लस तीन हुआ, फिर उसके बाद आप देखेंगे अगर प्लस तीन होना था तो सात भी आता, और अगर सात आता तो सात के बाद फिर प्लस तीन होना चाहिए, दस आना चाहिए था, जबकि यहाँ पे पी आया तो तीन तो ऐड नहीं हो रहा है। अगर आप देखते हैं चार ऐड हो रहा है, ठीक है, तो चार के बाद चार प्लस चार आठ आना चाहिए था, ठीक है, फिर बारह आना चाहिए था, यहाँ पे पी है, ठीक है, तो यानी कि चार भी ऐड नहीं हो रहा है। उसके बाद देखें आपके बाद तीन ऐड हुआ तो अब क्या ऐड हुआ है, plus five, plus five add होगा तो कितना आएगा, नाइन, और नाइन किसका होता है, आई का होता है, आई में फिर आई के बाद पी ऐड हुआ तो I nine का होता है, तो यहाँ पे कितना ऐड हुआ है, प्लस सेवन। तो आप देखेंगे इसमें क्या चल रहा है, ऑड नंबर की सीरीज चल रही है, यानी कि पहले प्लस तीन ऐड हुआ है, फिर उसके बाद प्लस फाइव ऐड हुआ है, फिर प्लस सेवन, फिर प्लस नाइन, ठीक है। तो आप देखेंगे प्लस सेवन ऐड कर, प्लस फाइव ऐड करेंगे तो आपका क्या आ जाएगा, आई आ जाएगा, ठीक है। आपको ये भी याद रखना है, ऑड नंबर ऑड इवन भी देखना है कि कहाँ पे क्या ऐड हो रहा है। उसके बाद नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट है ए ए बी डी एफ हो रहा है, यानी कि एक के बाद छः प्लस फाइव ऐड हो रहा है, ठीक है। एफ के बाद देखिए अगर प्लस फाइव ऐड होता है तो एल एफ के बाद इलेवन के आना चाहिए था, और के ही आएगा ही क्योंकि सारे ऑप्शन में के है तो के आ रहा है। फिर प्लस फाइव इलेवन पे फाइव सोलह, सोलह पाँच इक्कीस। तो नेक्स्ट देखेंगे बी, बी के बाद क्या आ रहा है, जी आ रहा है दो सात प्लस फाइव, यहाँ भी प्लस फाइव, तो सात के बाद पाँच बारह के एल आएगा, ठीक है। ऑप्शन देखेंगे सारे एल हैं तो के एल आ गया आपका। उसके बाद डी देखेंगे, डी के बाद आई, ठीक है, पाँच, यहाँ भी पाँच ऐड हो रहा है, आई, तो नौ और पाँच कितना होगा आपका चौदह, चौदह किसका होता है, एन का होता है। तो आपके दो ऑप्शन तो कैंसिल हो गए, लेकिन यहाँ पर आपको फिर भी निकालने ही पड़ेंगे सारे, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे ई दस, तो ई जे दस और दस पाँच पंद्रह, पंद्रह किसका होता है, ओ का, ठीक है। आपको ई जॉटी याद आ रहा होगा यहाँ पे, ठीक है, पाँच दस पच्चीस पंद्रह होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट आपको दिया गया है, ठीक है, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि डी से ई गया, तो यानी कि प्लस वन ऐड हुआ, ई के बाद D E F G H, ठीक है, तो यहाँ पे प्लस वन ऐड हो रहा है तो एच आएगा, तो लास्ट ऑप्शन कैंसिल। उसके बाद आप देखेंगे जे के बाद एल, एल के बाद कितना आ रहा है एन, यानी कि आपका यहाँ पे कितना ऐड हुआ, यहाँ पे आपका ऐड हुआ जे, जे कितना होता है दस, दस प्लस दो बारह, और बारह प्लस दो चौदह, चौदह प्लस दो सोलह, सोलह प्लस दो कितना होगा अट्ठारह, यानी कि आर आएगा। ये भी कैंसिल, आपके ऊपर के दो ऑप्शन बचे। उसके बाद देखेंगे क्यू, क्यू से आपका बीस गया, यानी कि सत्रह प्लस बीस, यानी कि सत्रह प्लस तीन बीस, बीस तीन तेईस, तेईस तीन छब्बीस, छब्बीस तीन कितना होगा तीन होगा, तो तीन किसका होता है, सी का होता है। तो एच आर सी देखा तो आपको ये ऑप्शन भी कैंसिल हो गया, आगे आपको चेक करने की ज़रूरत नहीं है, इसका आंसर पहला होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, Y R L G Z. तो या तो आप बैक से देख लीजिए, बैक से क्या हो रहा है, या आप शुरू से देख लीजिए। अगर आप शुरू से देखते हैं तो शुरू से आपको नज़र आएगा ये पच्चीस होता है, पच्चीस से अट्ठारह हुआ तो यानी कि माइनस सेवन हुआ, ठीक है, माइनस का सेवन हुआ। फिर अट्ठारह से बारह हुआ यानी कि माइनस का सिक्स हुआ, यानी कि एक एक कम हो जा रहा है। बारह से जी हुआ सात, ठीक है, तो यानी फिर उसके बाद माइनस फाइव हुआ, फिर अब क्या होगा माइनस फोर होगा, तो जी से माइनस फोर करेंगे तो कितना आएगा, जी सेवन होता है, seven minus four three, three किसका होता है, सी का होता है, तो यहाँ पर ऑप्शन सी में टिक कर सकते हैं आप, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट दिया गया है आपको ए जे, तो ये सीरीज लंबी है, यहाँ से देख के आपको नज़र आ रहा होगा कि अल्टरनेटिव सीरीज है। ए के बाद ई, ई के बाद आई, आई के बाद आपका ओ, ओ के बाद आपका यू, ठीक है, और जे के बाद एल, एल एन, फिर ओ पी, ठीक है। तो आप देखेंगे दस प्लस दूसरे में देखेंगे दस प्लस दो बारह, बारह दो चौदह, चौदह दो सोलह, सोलह दो क्या आएगा अट्ठारह, अट्ठारह किसका होता है आर का, ठीक है, आर सेकेंड ऑप्शन में आपको ज़्यादा चेक करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप फिर भी चेक करते हैं ए से ई प्लस फोर हो रहा है, ई से आई प्लस फोर, फिर प्लस फोर प्लस फोर, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं, तो नेक्स्ट आपको दिया गया नेविगेट, इस टाइप का क्वेश्चन हमने एक बार और करा है। तो यहाँ पर देखते हैं कि यहाँ पर क्या लॉजिक है, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखेंगे नेविगेट में आपका क्या लॉजिक लग रहा है। तो आप देखेंगे, ठीक है, नेविगेट नेक्स्ट में क्या हुआ, वी आई जी ए टी, ठीक है। तो चेंज किसमें हो रहा है, पी सी में हुआ। तो एन से क्या हुआ, एन से पी हुआ प्लस दो, ठीक है, और ए से क्या हुआ, सी हुआ प्लस दो, ठीक है, बाकी का सेम है, यानी कि यहाँ पे प्लस दो ऐड हुआ। उसके बाद नेक्स्ट में देखेंगे, ठीक है, एन ए, एन ए हुआ, यानी कि N A X K G A T, ठीक है, ये सेम है, ठीक है, ये वो है, ठीक है, गेट है, और एन ए चेंज हो गया, ठीक है, एन ए चेंज हुआ है और एक्स के चेंज हुआ है। तो आप देखेंगे एक्स के कैसे चेंज हुआ है, ठीक है, एक्स के कैसे चेंज हुआ है यहाँ से, फिर इनको क्या किया है इन्होंने माइनस दो, पी से माइनस दो कर दिया है, ठीक है, माइनस दो और माइनस दो ए आ गया। और अब वी आई को भी चेंज किया है, वी बाईस होता है चौबीस, यानी कि वी से एक्स से क्या हुआ है, प्लस दो हुआ है, और आई से प्लस दो इलेवन हुआ है। तो नेक्स्ट आपका क्या होगा, नेक्स्ट आपका क्या होगा, नेक्स्ट में आपको ये चेंज करना पड़ेगा जी ए वाला, ठीक है। तो जी ए वाला चेंज करेंगे तो इसमें सात में प्लस दो करेंगे तो कितना आएगा, नौ आएगा, ठीक है, नौ किसका होता है, आई होता है, और ए में प्लस दो करेंगे सी आएगा, तो आई सी आ गया, आई सी टी लास्ट का जो वर्ड आएगा आपका आई सी टी ई आएगा, क्योंकि यहीं पे चेंज होगा। तो आई सी टी ई किस में है, आई सी टी ई आप देखेंगे इसमें नहीं है लास्ट, लास्ट इसमें भी नहीं है, और आई सी टी ई इसमें है और इसमें है, ठीक है। अब आपको देखना है कि शुरू में आपका क्या आएगा, ठीक है, शुरू में आपका क्या है, एन ए है, ठीक है, यहाँ से एन ए, एन ए आएगा और एक्स के, ठीक है, एक्स में आपको क्या करना है, माइनस दो करना है, मैंने आपको बताया था ये वाला पार्ट ऐसे ही आएगा, और एक्स के जैसे यहाँ पे हमने पी और सी को फिर माइनस दो किया था, तो फिर एक्स के को भी माइनस दो करना पड़ेगा, तो एक्स से माइनस दो करेंगे तो बाईस, यानी कि यहाँ पे वी आएगा, और के को माइनस दो करेंगे तो नाइन, नाइन आई का होता है, और एन ए ऐसे आ जाएगा, ठीक है। तो आपको ये लॉजिक समझ में आ गया होगा कैसे होगा, एक बार मैं और बता देता हूँ आपको। तो इसमें क्या हुआ है, जैसे वी आई जी ए टी, ठीक है, इसे सेम लिखा इन्होंने, इस पर चेंज किया, यहाँ से प्लस दो किया, यहाँ से भी प्लस दो किया, और नेक्स्ट में क्या किया इन्होंने, चेंज इसे किया है और जो पहले वाला था इसे माइनस कर दिया है, ठीक है, यहाँ इसे चेंज किया, प्लस दो किया और इसे भी प्लस दो किया और माइनस कर दिया इसे वाले को। अब नेक्स्ट में क्या करेंगे, चेंज करेंगे जी ए वाले को और माइनस किसको करेंगे, एक्स के वाले को, ठीक है, इसे माइनस करेंगे एक्स और के को और चेंज करेंगे जी ए में। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, ये आपको समझ में आ गया होगा।
नेक्स्ट करते हैं प्रोग्रेस, ठीक है। तो इस पर आपका क्या हुआ है देखेंगे, ठीक है। पहले क्या हुआ, G R E S S G R E, तो ये पार्ट सेम था, इन्होंने क्या किया, पी से क्यू किया प्लस वन और आर से टी किया, आर अठारह होता है, टी बीस प्लस दो, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट में देखेंगे क्यू टी को सेम रखा है, तो नेक्स्ट ओ जी को चेंज किया है, R E S S same है, और ओ को कैसे चेंज किया है, ओ को आर किया यानी कि प्लस तीन ऐड किया है, और जी को के किया है प्लस फोर। तो आप देखें यहाँ पे वन ऐड हुआ, ठीक है, शुरू के दो में वन टू ऐड हुआ, फिर उसके बाद नेक्स्ट टू में प्लस थ्री प्लस फोर। अब नेक्स्ट जो दो होंगे इसमें क्या चेंज होगा, ये चेंज होके आएगा प्लस फाइव और ये चेंज ई चेंज होके आएगा प्लस सिक्स आएगा, ठीक है। आप देखें और बाकी सेम वैसी है, तो बाकी सेम वैसी है क्यू टी आर के, तो ये तो आपका आएगा ही आएगा। उसके बाद आर को चेंज करना है, अगर आप आर को चेंज करते हैं प्लस फाइव करते हैं, अट्ठारह पाँच कितना होता है तेईस, तेईस किसका होता है डब्लू का। और ई को चेंज करते हैं, ई में कितना ऐड करेंगे प्लस छः, पाँच छः ग्यारह, ग्यारह किसका होता है आपका के का, और लास्ट वाला सेम आना है एस एस। तो आप देखेंगे किस में है ऐसा, Q T R K W K S S, ये आपका एक ही ऑप्शन है सेकंड, ठीक है। तो इसे आप कर सकते हैं, इसमें आप इसमें सिंपल सा लॉजिक है, थोड़ा सा कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जिसमें टाइम लग रहा है, लेकिन आप देखेंगे गौर से तो आपसे हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सी ई एच जे एम, तो आप देखेंगे सी से आपका ई हुआ, प्लस टू ऐड हुआ, ठीक है, तीन दो पाँच, फिर यहाँ पे प्लस तीन आठ आठ प्लस तीन ऐड हुआ, ठीक है, फिर एच से प्लस दो ऐड हुआ दस, फिर तीन तेरह, फिर तेरह दो पंद्रह प्लस दो, फिर यहाँ पे कितना हुआ पंद्रह तीन अट्ठारह, तो अब क्या होगा प्लस दो ऐड होगा, यानी कि प्लस दो प्लस तीन ऐड हो रहा है, तो अट्ठारह में प्लस दो ऐड होगा तो क्या आएगा बीस, और बीस किसका होता है टी का, और टी आपका ये ऑप्शन है। तो यहीं पर ये क्वेश्चन समाप्त होते हैं। ये जो सारे क्वेश्चन हैं ये SSC CGL tier one में अभी जो लेटेस्ट एग्जाम हुआ था उसमें आए हुए हैं, तो सारे पेपर के मैंने आपको सारे सॉल्यूशन करा दिए हैं, तो आप देख सकते हैं ईजी से हैं, बस आपको नंबर याद करने हैं। तो आज का लेक्चर यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर आपको पसंद आया तो आप इसे लाइक करिए, शेयर करिए, जिन्हें Letter Series में दिक्कत होती है तो आज के बाद दिक्कत नहीं होगी, तो शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you so much.